यह खबर दोस्तों यूपी में पड़ने वाले एक जिले महाराजगंज की है, जहां पर एक चौदह वर्षीय प्रिंस शाक्य के नाम का लड़का कैसे एक बारह वर्षीय मोहिनी नाम की लड़की के मांग में जो है सिंदूर भर देता है, उसके गले पर चाकू रखकर उसी के गांव में जाकर कैसे उसको एक तरफा आशिकी का यह भूत चढ़ा था। दोस्तों आज ही हम सारी घटना जो है आपको बताने वाले हैं। तो होता कुछ ऐसा है कि मोहिनी और प्रिंस शाक्य ये दोनों एक ही स्कूल में पढ़ा करते थे। ये मोहिनी और प्रिंस शाक्य दोनों एक ही स्कूल में पढ़ा करते थे। वहां प्रिंस शाक्य नाम का लड़का डेली मोहिनी को परेशान करता था कि मुझे तुम मैं तुमसे प्यार करता हूँ, ये है वो है, बहुत सारी चीज़ें उसे डेली कहना, उसके साथ उसका गांव तक उसके पीछा करना, वो डेली जब स्कूल आती थी तो उसके गांव में पहुंच जाना, फिर उसको फिर उसके साथ तक स्कूल आना और फिर उसके साथ गांव तक स्कूल जाना, डेली वो ऐसा ही परेशान उसको करता रहा। एक दिन मोहिनी ने कुछ समय बाद मोहिनी ने समाज के डर से किसी को बताया नहीं, किसी को मोहिनी ने गांव में नहीं बताया, किसी को मोहिनी ने घर नहीं बताया, मोहिनी ने स्कूल जाना ही बंद कर दिया। कुछ समय के बाद मोहिनी के पिता ने मोहिनी से पूछा कि मोहिनी बेटा आपने स्कूल जाना कैसे बंद कर दिया? तो मोहिनी ने अपने पिता को बताया कि पापा मेरे मुझे एक लड़का परेशान करता है स्कूल में और मेरे से कहता है मैं तुमसे शादी करूंगा, ये है वो है। तो उसके पिता ने उसके उस लड़के के डर से गांव के ही एक दूसरे स्कूल में, जो उस स्कूल से लगभग एक किलोमीटर दूर पड़ता था, दूसरे स्कूल में उसका एडमिशन करा दिया कि कैसे भी करके प्रिंस नाम के लड़के से मेरी लड़की का पीछा छूटे। तो फिर उसके बाद भी ऐसा होता है कि वो दूसरे स्कूल में उसका एडमिशन हो जाता है और प्रिंस को पता चल जाता है, जो प्रिंस के नाम का लड़का होता है वो उसके लिए दूसरे स्कूल में भी वहां पहुंचता है और उस वहां भी उसका पीछा वो पहले की तरह करना चालू कर देता है और वो उससे कहता है मैं शादी करूंगा। और वो डेली उससे मोहिनी मना करती है कि मैं तुमसे ये है वो फला प्यार नहीं करती, ऐसा है वैसा है। तो एक दिन वो क्या करता है, जैसे ही मोहिनी स्कूल से निकलती है वो प्लानिंग करता है, वो बाजार जाता है और बाजार से एक चाकू खरीद कर लाता है, चाकू खरीद कर लाता है और वो चाकू अपने उसमें रखता है बैग में और मोहिनी का पीछा करते हुए वो मोहिनी के गांव तक पहुंच जाता है। मोहिनी घर में जो है पोंछा वगैरह लगा रही थी, अपने कुछ काम वगैरह कर रही थी, तो वो वहां पहुंचता है मोहिनी के पास और मोहिनी के अपने बैग में से चाकू निकालकर मोहिनी के गले पर चाकू रखता है और मोहिनी से कहता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं और मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं। जब तक मोहिनी थोड़ा झटपटाती है, इतनी देर में वो क्या करता है कि मोहिनी के जो है मांग मांग भर देता है, मोहिनी के सिंदूर लगाता है, अपने अंगूठे से लगाता है और मोहिनी की मांग में सिंदूर भर देता है और उससे कहता है कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मैंने तुमसे शादी कर ली। और वो उससे फेरे लगाने की जबरदस्ती करता है। जब तक कुछ गांव के ही कुछ लोग भाग भागते हैं वहां पर और उसको देखते हैं, उसको उसकी तरफ मारने के लिए भागते हैं और दबंगी अंदाज में वो सबकी तरफ चाकू दिखाता हुआ वहां से भाग जाता है। तो मोहिनी के पिता और इससे परेशान होकर सारे गाँव वाले वहां पे नजदीक थाने पहुंचते हैं, महाराजगंज कोतवाली वहां पहुंचते हैं और वहां जाके जो जो इंस्पेक्टर होते हैं उनसे वो शिकायत करते हैं और इंस्पेक्टर से कहते हैं ऐसे ऐसे एक लड़का आया था और जो है हमारी लड़की की मांग भर के चला गया और ये गले पे चक्कू रखा था उसने। तो पुलिस रिपोर्ट दर्ज करती है, पुलिस मोहिनी के बयान दर्ज करती है, मोहिनी सारी बातें बताती है। प्रिंस साकी की वो पुलिस वाले तलाश शुरू करते हैं। प्रिंस साकी के वो घर जाते हैं पुलिस वाले और घर जाके प्रिंस साकी के मम्मी पापा से वो मिलते हैं और कहते हैं कहाँ है प्रिंस। तो फिर प्रिंस जो है घर, उनके घर वाले बताते हैं कि प्रिंस तो अपने मामा के यहाँ चला गया, मामा के यहाँ भाग गया था, वो चला नहीं गया था, वो मामा के यहाँ भाग गया था। तो पुलिस उसको मामा के यहाँ से उठाती है और उससे पूछताछ करती है और उससे पूछती है कि हाँ भाई प्रिंस, कैसे तुमने क्यों ये मांग भरी फलाने का, बहुत सारी चीज़ें पुलिस उससे पूछती है। तो प्रिंस थोड़ा झटपटा जाता है और प्रिंस बताता है कि मैं मोहिनी से बहुत प्यार करता था और मैं उससे डेली कहता था कि मैं तुमसे शादी करूंगा, ये है वो है। तो मोहिनी ने मेरे से मना कर दिया कि मैं तुमसे प्यार नहीं करना चाहती, मैं तुमसे शादी नहीं करूंगी। तो इस वजह से मैंने जोर जबरदस्ती में आकर एक प्लानिंग करी और मैंने अपने बैग में चाकू रखा कि मैंने कहा गांव में कुछ लोग मेरे को परेशान करेंगे तो मैं चाकू लेकर जा रहा हूं, और मोहिनी मैंने मोहिनी के गले पर चाकू रखा और उसकी मांग में सिंदूर भर दी। ऐसे दोस्तों कैसे एक नाबालिग लड़का, चौदह वर्षीय प्रिंस शाक्य नाम का लड़का कैसे इस घटना को अंजाम देता है और कैसे एक लड़की की देखो मांग भरता है, ये आप देख लीजिएगा। आजकल नाबालिग बच्चे भी और इन लोगों में भी कितना ये चीज़ें गहर कर गई हैं कि अपने प्यार की खातिर और ये अपने इन चीज़ों की खातिर लड़की की बिल्कुल मर्जी भी नहीं है, फिर भी ऐसा कदम उठा रहे हैं। क्या इनकी उम्र अभी ऐसी थोड़ी है, इनकी उम्र कुछ अभी पढ़ने की और कुछ और चीज़ें करने की है। तो दोस्तों आप सभी को मैं इसी के साथ मैं आप सभी से जो है नई कहानी के साथ हम दोबारा लौटेंगे और आप channel को सब्सक्राइब करें, लक्की नाम से channel है हमारा। जय हिंद, जय भारत।